जम्बू कस्मीर के डोडा जिले में सुरच्छा वलों ने एक आतंगवादी को गिरफ्तार किया है तो वही अधिकारियों ने बताया है कि इलाके में आतंगी के छिपे होने के इंपुट मिले थे जिसके बाद सेना और जम्बू कस्मीर पुलिस ने सयुक्त अभियान चलाया तो वही ऑप्रेशन में डोडा सहर के बाहरी लागे से आतंगवादी को गिरफ्तार कर लिया गया आपको बता दे कि इस आतंगी के पास एक चीनी पिस्तौल, दो मैगजीन और एक मोबाइल फोन बरामद हुआ है तो वही अभी मामले की जाद जारी है ब्यूरो रिपोर्ट आई पीन